दुकान से जलेबी लाकर तो आप हमेशा खाते होंगे। इस तरीके से अगर आपने जलेबी बना ली तो आप हमेशा जलेबी परफेक्ट बनाएँगे। आपकी जलेबी कभी ख़राब नहीं होगी। खाने में बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी बनती है। बाहर की जलेबी भी फेल है इस जलेबी के आगे। तो बनाना शुरू करते हैं आज की ये Instant jalebi. जलेबी बनाने के लिए हम सबसे पहले जलेबी की चाशनी तैयार कर लेते हैं। तो चाशनी के लिए हमें चाहिए होगी एक cup जितनी चीनी। चीनी के साथ ही हमें इसमें पानी डालना होगा तो एक cup चीनी के हिसाब से हम डेढ़ cup जितना पानी डाल देते हैं। सेम cup का ही इस्तेमाल करें। चाशनी हम ज़्यादा गाढ़ी नहीं बनाएँगे जलेबी के लिए, हम थोड़ी पतली चाशनी तैयार करेंगे। इसे हम मिला देते हैं और चीनी का घुलने का इंतज़ार करते हैं। तो यहाँ पे देखिए चीनी अच्छे से एकदम घुल गई है, डिज़ोल्व हो गई है। इसके बाद हम इसमें बाकी की चीज़ें ऐड कर देते हैं। तो फ्लेवर देने के लिए मैंने यहाँ पे इस्तेमाल करा है इलायची का पाउडर। इलायची के जो दाने होते हैं उन्हें मैंने कूट के इस्तेमाल किया है। इसके बाद हम ले लेते हैं यहाँ पे एक pinch जितना बिल्कुल थोड़ा सा Food colour. अगर आपको पसंद है तो डालें, अगर आप नहीं डालना चाहते हैं तो इस बिना Food colour के भी बना सकते हैं। मैंने यहाँ पे ये ऑरेंज वाला इस्तेमाल करा है Food colour. अगर आपको पीला वाला कलर पसंद है जलेबी का तो पीला कलर भी डाल सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और एक दो मिनट के लिए पका लेते हैं। ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है क्योंकि चाशनी हम बाद में भी गर्म करेंगे तो इस तरह से क्या होता है, चाशनी बार बार गर्म करने से गाढ़ी हो जाती है। तो शुरुआत से ही हम इसे थोड़ा पतला रखेंगे। चाशनी तैयार होने के बाद हम तैयार कर लेते हैं जलेबी के लिए इसका घोल यानी Batter. Batter बनाने के लिए आपको एक बोल में नींबू निचोड़ना है। हाफ नींबू को निचोड़ के इस्तेमाल कर लें। इसके जूस का इस्तेमाल करेंगे हम। तो सारा हमने जूस निकाल लिया। इसके बाद हम इसमें डाल देते हैं एक छोटा चम्मच जितना Desi ghee. घी डालने के बाद इसे आप अच्छे से मिक्स कर लें इन दोनों चीज़ों को। उससे पहले आपको एक चुटकी नमक डाल देना है, सिर्फ एक चुटकी, इससे ज़्यादा बिल्कुल नहीं। अच्छे से तीनों चीज़ों को आपको मिक्स कर लेना है। तो जब तक ये प्रॉपर मिक्स नहीं हो जाए तब तक मिलाएं। इसके बाद हम इसमें डाल देते हैं एक cup जितना maida. ये जलेबी हम एक cup जितना maida से तैयार कर रहे हैं। एक cup maida से बहुत सारी जलेबियाँ बनके तैयार होंगी। इसमें आपको पानी डाल देना है, थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका हमें घोल तैयार करना है। आपने देखा हमने इसमें दही वगैरह या कुछ भी इस तरह की चीज़ें नहीं डाली हैं क्योंकि हमने नींबू का इस्तेमाल करा है, हम उसी से इसकी खमीर उठाएंगे। तो अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर लें जब तक कि पूरी तरह से Batter जो है स्मूथ नहीं हो जाता। और पानी आपको बहुत ही हिसाब से डालना है, बहुत ज़्यादा आपको पतला नहीं कर देना है इसे। देख सकते हैं आप इस तरह की कंसिस्टेंसी रखनी है। फिर आपको इसमें थोड़ा सा Eno डाल देना है, थोड़ा सा मतलब ऐसे ही नहीं, मैं आपको दिखाती हूँ किस तरीके से। तो पहले आप इस तरह से हाथ में थोड़े से Eno के निकाल दें और इसको दो चुटकी जितना डालें। तो बस बिल्कुल जैसे हम चुटकी से डाल रहे हैं वैसे ही डालना है आपको। तो दो चुटकी हमने Eno डाल दिया है, इससे ज़्यादा बिल्कुल नहीं डालना है और अच्छे से मिक्स कर देना है। Eno आपको तभी डालना है जब आप जलेबियाँ बनाना शुरू कर रहे हो। अगर आप जलेबी थोड़ा रुक के बनाने वाले हैं तो Eno आप इमीडिएटली ही डालें, ऐसे ही Batter को रखा रहने दें। फिर हमें लेनी है एक खाली बॉटल प्लास्टिक की, इसमें मैंने होल कर लिया है इसके ढक्कन में। इस तरीके से आपको ढक्कन में होल कर लेना है। इसी की मदद से हम जलेबियाँ तैयार करेंगे। इस तरह की किसी भी नुकीली चीज़ को आप गर्म करके आराम से होल कर सकते हैं। होल करना बहुत ही आसान है।
बोतल का मेथड बहुत ही आसान है जलेबी बनाने के लिए तो आपको सारा Batter इसी में डाल देना है। तो एक बार में इसी बॉटल में सारा Batter आ गया है और ढक्कन को हम बंद कर लेते हैं और जलेबियाँ बनाना शुरू करते हैं फटाफट से। जलेबी बनाने के लिए ये बोतल एकदम परफेक्ट है। जलेबी बनाने के लिए पैन में आपको तेल गरम करना है, ध्यान रखें फ्लैट पैन में, और ज़्यादा ऑयल का इस्तेमाल नहीं करना है जलेबी बनाने के लिए। फिर आपको एक करछी लेनी है और इस तरीके से आपको जलेबी की शेप दे देनी है, जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ। चमचा जो है आपका थोड़ा डिप रहना चाहिए ऑयल के अंदर, इस बात का ध्यान रखें। और जब वो थोड़ी सिक जाएगी तो खुद से ही अलग हो जाती है, या आप इस तरह से अलग भी कर सकते हैं। तो मैं आपको ये दूसरी बना के दिखा रही हूँ। चमचा थोड़ा सा ऑयल के अंदर है, जलेबी हमने आसानी से बना ली, Batter भी बहुत ही आसानी से निकल रहा है, बहुत जल्दी भी फ्लो नहीं हो रहा है और बहुत देर में भी नहीं, तो परफेक्टली बन पा रही हैं जलेबियाँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दो जलेबियाँ हमारी बन गई हैं। इसी तरह से और बना लेते हैं, फटाफट से बन जा रही हैं, कोई ज़्यादा टाइम भी नहीं लग रहा है। तो चम्मच पे जैसे ही जलेबी थोड़ी सिक जाएगी तो आप उसको निकाल दें। और ये देखिए हमारी ये दो जलेबियाँ सिक गई हैं, इसे ज़्यादा डार्क नहीं करेंगे, बाहर निकाल लेते हैं। शेप देख सकते हैं आप कितनी परफेक्ट आई है। अभी ये शुरुआत की जलेबी है, जैसे जैसे आप जलेबी बनाएंगे ना तो आप थोड़ा, आपका थोड़ा हाथ परफेक्ट हो जाएगा, तो अच्छी बनेंगी और भी ज़्यादा। और मुझे जलेबियाँ एकदम क्रिस्पी पतली पसंद है, तो इस तरह से देखिए जलेबियाँ काफ़ी अच्छी बन रही है और शेप तो इनकी बहुत ही अच्छी आ रही है। मतलब ऐसी शेप आनी बहुत ही मुश्किल हो जाती है, तो आप इस तरीके से बना सकते हैं बॉटल की मदद से। आप देख सकते हैं इस तरीके से जलेबियाँ बनाना भी आसान है और इनकी शेप भी बहुत अच्छी आ रही है और एकदम क्रिस्पी करारी जलेबियाँ बनेंगी। फिर मैंने चाशनी को गर्म करा है और चाशनी में ये सारी फ्राई की हुई जलेबियाँ डाल दी हैं। बस गर्म चाशनी में आपको ये सारी जलेबियाँ एक दो मिनट के लिए छोड़नी है। इसके बाद ये जो हमारी जलेबियाँ हैं अच्छे से Syrup को एब्जॉर्व कर लेंगी, फिर हम बाहर निकाल लेंगे और इन पे कलर भी आ जाएगा Food colour की वजह से। जलेबी का घोल बनाना भी बहुत आसान था और इसको फ्राई करना भी। तो आपने देखा है कितनी इंस्टेंट जलेबी है और बनाने का तरीका तो बहुत ही आसान है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें क्योंकि आप इसे आसानी से घर पे बना सकते हैं। अगर आपको आज की एक क्रिस्पी करारी जलेबी की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। जलेबी हमारी बहुत ही परफेक्ट बनी है, अंदर तक जूस गया है। और मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं आपकी जलेबी कैसी बनी। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ।